हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। देखो यार, आज हम बात करने जा रहे हैं andhagaaram इस फिल्म की, जो जस्ट रिसेंटली netflix पर रिलीज हुई है। ये एक तमिल हॉरर टाइप की फिल्म है जो आप सभी को एक बार तो भी ज़रूर एंजॉय करनी चाहिए अगर आप सभी हॉरर टाइप की फिल्म्स में इंटरेस्टेड है तो। इस फिल्म के I M D B rating 8.2 out of 10 है और उसी के साथ ये काफ़ी ज़्यादा यूनिक टाइप की फिल्म है जो netflix पर आप सभी को अवेलेबल हो जाएगी। सो आज मैं आपको इसकी कंप्लीट स्टोरी और एंडिंग के बारे में बताऊंगा और उसी के साथ साथ आपको ये भी बताने की कोशिश करूंगा कि आप इस फिल्म में क्या-क्या देख सकते हो। तो फिर वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा ताकि आप इस कंप्लीट फिल्म को समझ सके और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और इसे साथ उस बेल आइकन को भी ज़रूर दबाइएगा क्योंकि मैं ऐसे ही movies और वेब सीरीज़ के रिलेटेड अपडेट्स हमेशा लाता रहता हूँ। तो फिर यार without wasting any time let's start this video. तो इस कंप्लीट स्टोरी की शुरुआत में हम पहले कैरेक्टर सेल्वन से इंट्रोड्यूस होते हैं जो कि एक अंधा इंसान था और वो एक गवर्नमेंट लाइब्रेरी में एज अ क्लर्क काम करता था। अब यहाँ पर सेल्वम के पास एक अलग लेवल की ताकत थी जहाँ पर वो भूतों से कम्युनिकेट कर कर एज अ मीडियम वो भूत, वो आत्माओं की, जो इंसान मर चुके हैं उनकी आत्माओं की अधूरी इच्छाएं पूरा करने का काम करता था और उनकी अधूरी इच्छा पूरे करने की वजह से उसे काफ़ी अच्छे पैसे मिला करते थे। इसी वजह से वो इस काम को कंटिन्यू रखता है। अब यहाँ पर सेल्वन के जो फादर थे वो एक तरह के, वो एक तरह के एग्जॉर्किस्ट एक्सपर्ट थे जो भूत वगैरह भगाने का काम करते हैं। इसी वजह से वो उसने उन्हीं की जो आदतें थी, यानी वो जो टाइप के थिंग्स वगैरह करते थे वो सब सेल्वन के अंदर आ चुके थे। लेकिन सेल्वन इस प्रैक्टिस को काफ़ी सालों पहले ही कर चुका था। इसी वजह से उस प्रैक्टिस के बारे में, मतलब भूत वगैरह कैसे बढ़ा भगाते हैं उस प्रैक्टिस के बारे में वो इतना कुछ नहीं जानता था। लेकिन वो ये सारी बातें जानता था कि भूत से कांटेक्ट कैसे करते और उससे बात कैसे करते। इसी वजह से वो इस बातों को जानने में काफ़ी ज़्यादा पारंगत था। अब यहाँ पर सेल्वन की सिचुएशन कुछ ऐसी थी कि वो टेंथ तीन बार दे चुका था, यानी दो बार वो टेंथ दे चुका था, लेकिन वो दोनों बार फेल होता है और उसका जो तीसरा अटेम्प्ट था तब उसकी राइटर उसकी टीचर पूजा थी, जहाँ पर वो उसे ये कहती है कि अगर मैं ग-, सारे आंसर्स को सही लिखूँ तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा होगा। लेकिन सेल्वन उससे ये कहता है कि ऐसा बिल्कुल भी मत करना क्योंकि अगर तुमने ऐसा किया तो ये चीटिंग घोषित हो जाएगी और उसी के साथ साथ भले ही मैं टेंथ पास हो जाऊँ लेकिन जो मेरी आगे के एग्जाम्स है उसमें मैं बिल्कुल भी पास नहीं हो पाऊंगा। इसी वजह से पूजा उसकी हेल्प करना छोड़ देती है और जब एग्ज़ाम ख़त्म होती है तब पूजा अपनी आप बीती बताती है कि सेल्वन उसे अपने फादर की याद दिलाता है। एक्चुअली उसके फादर भी एक ईमानदार टाइप के प्रोफेसर थे और एक दिन जब वो अपने घर से अपने हेलमेट को भूल चुके थे तब उन्होंने पूजा को कॉल किया था फॉर हैंडलिंग हिम हेमलेट, हेलमेट। लेकिन पूजा ये कहती है कि वो कॉलेज पहुंच चुकी है, इसी वजह से वो हेलमेट दे नहीं सकती। और तब वो उसे ये कहती है कि अगर आप चाहे तो एक दिन के लिए मैनेज कर सकते हैं। इसी वजह से पूजा के फादर एक दिन के लिए मैनेज करने के लिए अपने कॉलेज की तरफ जाते हैं and then he met with an accident, जिसकी वजह से उनकी डेथ हो जाती है। और तब पूजा इसको खुद, पूजा इसमें खुद को जिम्मेदार मानती है क्योंकि अगर वो उस दिन उन्हें हेलमेट दे देती तो शायद से वो बच जाते। इसी वजह से वो काफ़ी ज़्यादा गिल्टी फील कर रही थी। लेकिन सेल्वान उसे कैसे तो भी समझा कर इस कंप्लीट बात को निकालने को कहता है कि वो गिल्ट छोड़ दे, क्योंकि वो गिल्ट छोड़ने की वजह से ही वो अपने फ्यूचर की ओर कॉन्सेंट्रेट कर पाएगी। अब यहाँ पर हम इस फिल्म के दूसरे कैरेक्टर डॉक्टर इंद्रन से मुलाकात करते हैं, जो कि एक साइकेट्रिस्ट थे और उनके साइकेट्रिस्ट के तरीके काफ़ी ज़्यादा यूनिक थे। अब यहाँ पर डॉक्टर इंद्रन का साइकेट्रिक करियर थोड़ा बहुत डाउनफॉल में चल रहा था, क्योंकि उनके एक पेशेंट ने उग्र होकर उनके पूरे परिवार को और उसके साथ उनको भी गोली से उड़ा दिया था। लेकिन इस कंप्लीट इंसिडेंट में डॉक्टर इंद्रन बच चुके थे, भले उनका पूरा परिवार मर गया हो, लेकिन डॉक्टर इंद्रन बच चुके थे, जहां पर उन्होंने अपनी आवाज़ पूरी तरीके से खो दी थी और उनके जो डॉक्टर जो उन्हें ऑपरेट कर रहे थे वो उन्हें एक डिवाइस देते हैं ताकि वो लोगों से बात कर सके, लेकिन उनका लाइसेंस पूरी तरीके से कैंसिल हो चुका था। और तब ये जो डॉक्टर उनको ट्रीटमेंट दे रहा था वो डॉक्टर का ये कहना था कि अगर वो पूरी तरीके से इस सारी इसमें पास हो जाए तो शायद से वो उनके लाइसेंस को वापस रिगेन करने के लिए हेल्प कर सकते हैं। अब यहाँ पर डॉक्टर इंद्रन जो थे जब अपने घर की ओर जाते हैं तब वो अपने दोस्त राजीव जो उनका बेस्ट फ्रेंड था उनसे उनके बेटी के रूम की चाबी मांगते हैं और तब वो अपनी बेटी के चीज़ें देखकर काफ़ी ज़्यादा रोने लगते हैं, क्योंकि उन्हें अपनी बेटी की काफ़ी ज़्यादा याद आने लगती है। अब यहीं पर ही हम फिल्म के तीसरे कैरेक्टर विनोद से इंट्रोड्यूस होते हैं, जो एक डिप्रेस टाइप का स्पोर्ट्स पर्सन था, यानी उसका क्रिकेट करियर डाउनफॉल में चल रहा था। इसी वजह से वो पूरी तरीके से डिप्रेस्ड हो चुका था और डिप्रेशन की वजह से उसे लेजीनेस वगैरह भी आ चुकी थी। इसी वजह से वो अपनी लाइफ में काफ़ी ज़्यादा परेशान था और वो अपने रिलेशनशिप, जो उसकी गर्लफ्रेंड के साथ उसके रिलेशनशिप थे, वो भी अब धीरे धीरे कमज़ोर होते जा रहे थे। इसी वजह से उसकी गर्लफ्रेंड भी उससे अब रिश्ता तोड़ने तोड़ने की कोशिश कर रही थी, लेकिन वो उसे इस डिप्रेशन के वक्त में सपोर्ट करने के लिए उसे हमेशा मोटिवेट करती थी और उसे हमेशा कहती थी कि अगर वो वापस अपनी प्रैक्टिस शुरू कर दे तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा होगा। लेकिन विनोद अपनी प्रैक्टिस शुरू करने के लिए तैयार ही नहीं था, क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा डिप्रेस्ड हो चुका था और दिन प्रतिदिन वो सिगरेट्स और शराब इन सभी का सेवन करने लगा था। अब यहाँ पर हम ये देखते हैं कि एक दिन जब विनोद अपनी गर्लफ्रेंड के भाई से मिलने जाता है तब वो सुबह फ्रेश होने के लिए निकलता है और तभी उसके हाथ में एक ब्लेड ब्लेड का कट पड़ जाता है, जिसकी वजह से उसके खून का ड्रॉप एक फ्लोर पर गिरता है और तभी वो अपने गर्लफ्रेंड के भाई से मिलने के लिए जाता है, जहाँ पर हम ये देखते हैं कि वो खून का ड्रॉप एक एक जगह से दूसरी जगह पे पास ऑन हो चुका था और ये काफ़ी ज़्यादा शॉकिंग टाइप की एक्टिविटी थी, जिसके बाद उसका फ़ोन अचानक से अचानक से डायलिंग मोड में आ जाता है और तभी वो रिंग होना स्टार्ट होता है, जिसके बाद वो रिंग अपने आप ही बंद हो जाती है। अब यहाँ पर हम ये देखते हैं कि विनोद जब अपने गर्लफ्रेंड के भाई से मुलाकात करता है, जो एक्चुअली उसका फ़ैन था, वो उससे थोड़ा बहुत रूडलेसली बात बात करता है। इसी वजह से उसकी गर्लफ्रेंड उससे नाराज़ थी और जब वो उससे घर पर मिलने आती है तभी विनोद को कुछ अजीबोगरीब आवाज़ें सुनाई दे रही थी, जिसके बाद वो उन सारी आवाज़ों को सुनने का काम कर रहा था। लेकिन उनमें से कोई भी आवाज़ उसे पता ही नहीं थी कि आखिर ये सब क्या चल रहा है। और उसकी जो गर्लफ्रेंड थी वो उसकी ये हरकतें देखकर थोड़ा बहुत परेशान थी, जिसके बाद हम सभी लोग ये देखते हैं कि विनोद अपनी गर्लफ्रेंड पर थोड़ा बहुत चढ़ जाता है और जहाँ पर उसकी गर्लफ्रेंड उसे दूर खसका कर वहाँ से बाहर निकल आती है, जिसकी वजह से विनोद और भी ज़्यादा परेशान हो जाता है। अब यहाँ पर हम ये देखते हैं कि विनोद का एक चाइल्डहुड फ्रेंड था प्रदीप, जो एक एबनॉर्मल बच्चा पैदा हुआ था और उसे असद उसे पैरालिसिस वगैरह का अटैक था, इसी वजह से वो उससे मुलाकात करने जाता है, जहाँ पर वो उसकी बहन पूजा से भी मुलाकात करता है। और तब पूजा ये पूजा विनोद को ये कहती है कि वो प्रदीप को उसके कमरे में ले जाए ताकि वो थोड़ा सा आराम कर सके। इसी वजह से विनोद प्रदीप को उसके कमरे में ले जाता है और उसी के कमरे के एक बुक शेल्फ में वो एक किताब देखता है जिसका नाम टाइटल था डेविल। अब यहाँ पर उस किताब को देख, देखने के बाद वो उस किताब के पहले, मतलब जो उस किताब के कवर पर स्टार नोट लिखा हुआ था उसे अपने पास रखता है और तभी प्रदीप उसके पास आ जाता है और ये सब देख के विनोद काफ़ी ज़्यादा डर जाता है और वो पीछे खड़ा हो जाता है, जिसके बाद वो पूजा को कॉल करता है और तब पूजा सामने वाली ये हरकतें देखकर थोड़ा हैरान थी, इसी वजह से वो डॉक्टर को कॉल करती है। अब यहाँ पर प्रदीप थोड़ा शांत होता है और उसे बिठाया जाता है, जिसके बाद विनोद वहाँ से कैसे तो भी कर कर भाग जाता है। अब यहाँ पर विनोद के भागने की वजह से उसे हर बार रात उसे कॉल आता है, मतलब एक रिंग रिंग वगैरह आती है, जहाँ पर जब वो इस कॉल को पिकअप करता है तब उसे कोई भी आवाज़ नहीं सुनाई देती, इसी वजह से वो इस कॉल को कट करता है। अब यहाँ पर अगले दिन हम ये देखते हैं कि प्रदीप की सिस्टर पूजा विनोद को कॉल करके ये बताती है कि प्रदीप के एक एक्सीडेंट में मौत हो चुकी है, इसी वजह से उसके जितने भी करीबी है उन सभी को तुम ये नोट दे दो, जिसकी वजह से मतलब जो प्रदीप को ट्रीट करने वाले डॉक्टर्स थे वो ये कहते हैं कि प्रदीप की डेथ हो चुकी है, इसी वजह से उसके जितने भी जानने वाले हैं उन सभी को तुम कॉल करके बता दो। अब यहाँ पर विनोद जो था उसका मोबाइल फ़ोन थोड़े ही समय पहले ख़राब हो चुका था, इसी वजह से उसने एक लैंडलाइन परचेस किया था और उसी लैंडलाइन के थ्रू वो सारे उसके कॉन्टैक्ट्स को कॉल करता है, जिसके बाद वो एक लाल लाल इंक से लिखा हुआ यानी लाल पेन से लिखे हुए एक कॉन्टैक्ट पे कॉल करता है, जिसमें उसे ये आवाज़ सुनाई देती है कि प्रदीप को मारने के मारने वाले तुम ही हो। जिसके बाद विनोद काफ़ी ज़्यादा हैरान होता है और उससे पूछता है कि आखिर वो है कौन, जहाँ पर वो अननोन इंसान अपना नाम तो नहीं बताता, लेकिन वो उसे धीरे धीरे धमकाना स्टार्ट करता है। अब यहाँ पर हम सेलवान को देखते हैं जिसे किडनी इंजुरी थी, यानी उसका किडनी पूरी तरीके से डिसफिगर्ड था, इसी वजह से वो एक नई किडनी की खोज में था। और तब डॉक्टर्स उसे ये बताते हैं कि उसकी नई किडनी मिल चुकी है, लेकिन उसे कम से कम एक लाख रुपए लगेंगे ताकि वो इस किडनी को अपने अंदर डाल सके। अब यहाँ पर सेलवन जो सेलवन काफ़ी सारे जुगाड़ करता है ताकि वो पैसे वगैरह जमा सके, लेकिन वो पैसे वगैरह जमा ही नहीं पा रहा था। और तब वो और तब वो अपने अंकल से मिलता है जो एक थिएटर के ओनर थे, जो उसे ये बताते हैं कि जो उनके फादर की लिखी हुई डेविल्स किताब है, अगर वो उसे पब्लिश करता, करते तो शायद से उनके पास काफ़ी सारे पैसे आ जाते। इसी वजह से प्रदीप को यह आइडिया आता है कि अगर वो बुक को पब्लिश कर दे तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा होगा। इसी वजह से वो अपने लाइब्रेरी में जाकर उस डेविल की किताब को खोज, उस डेविल के किताब के ऊपर के मैन्यूस्क्रिप्ट को खोज निकालते हैं, जिसमें उसके फादर ने कुछ ऐसे हॉरर किस्से लिखे थे जो उन्होंने एक्सपीरियंस किए थे। और इन सारे हॉरर किस्सों को जब वो पब्लिशर के पास पब्लिश करने के लिए ले जाता है, तब वो पब्लिशर डिनाई कर देता है, क्योंकि आज के समय में फेसबुक और व्हाट्सएप के ज़रिए काफ़ी सारे पीडीएफ्स वगैरह डाउनलोड हो चुके हैं। इसी वजह से ज़्यादातर लोग बुक्स वगैरह अब खरीदने में इंटरेस्टेड नहीं है। और तभी वो पब्लिशर उसे ये ऑफर प्रपोज करता है कि अगर वो एक बिजनेसमैन की हेल्प करे तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा होगा। एक्चुअली उसने सेलवन के जो एग्जॉस्ट, जो भूतों से वास्ता रखने वाले किस्से थे उनके बारे में सुना था। इसी वजह से वो सेलवन से ये रिक्वेस्ट करता है कि अगर वो एक बिजनेसमैन के घर के अंदर के घर के अंदर यानी उनके ऑफिस के अंदर के भूत को भगा दे तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा होगा। अब यहाँ पर सेलवन को वो ये ऑफर करते हैं कि अगर उसने ऐसा किया तो वो उसे एक, हाँ, एक लाख रुपए देंगे। इसी वजह से सेलवन इस बात को मान लेता है और तभी सेलवन अगले दिन उस पब्लिशर के थ्रू उस बिजनेसमैन के घर जाता है, जहाँ पर वो अपनी बेसिक टैक्टिक्स का यूज़ करता है और तभी वो भूत को रिकॉग्नाइज कर लेता है। जिसके बाद हम सभी लोग ये देखते हैं कि जो भूत था <clears throat> जो भूत था वो सेलवन के कब्जे में आ चुका था, लेकिन उस घर में एक और आत्मा थी जो सेलवन को पूरी तरीके से मिटाने की कोशिश कर रही थी और इसी वजह से सेलवन काफ़ी ज़्यादा डर चुका था, लेकिन वो कैसे तो भी कर कर वहाँ से भाग निकलता है और तभी वो अपने घर की तरफ निकलता है। लेकिन लोकल ट्रेन में जब जैसे ही वो बैठता है तभी उसे कुछ अजीबोगरीब इफेक्ट्स आ रहे थे और उसके साथ उसे कुछ अजीबोगरीब फील हो रहा था। इसी वजह से वो काफ़ी ज़्यादा परेशान होता है और तभी वो अपने घर की तरफ जाता है, जहाँ पर वो अपने घर की तरफ जाते ही कुछ सामान वगैरह लेकर अपने अपने लाइब्रेरी में जाता है और तब अपनी लाइब्रेरी में जाकर वो उस डेविल वाली किताब को अपने पास रखता है, जिसके बाद वो उस डेविल वाली किताब को एक ऐसे शख्स के पास देता है जो ब्लाइंड लोगों को रीड वगैरह करने के लिए जो ऑप्शंस रहते हैं उनके पास जाता है और उसमें कुछ चार पाँच पेजेस के वो चार पाँच पेजेस को वो रीडेबल टाइप का बना दे, ऐसा कुछ करने के लिए उनको देता है, जिसकी वजह से वो उसे रीडेबल टाइप का बना देते हैं। और जैसे ही वो उसे रीडेबल टाइप का बना देते हैं तब तब सेलवान उस किताब को वापस लाइब्रेरी में रख लेता है, जिसके बाद एक यंग मैन वहाँ पे आता है जो इस किताब को ले जाता है। अब यहाँ पर हम डॉक्टर इंद्रन को देखते हैं जो अपनी प्रैक्टिस में वापस लौट आए थे, भले ही उनको परमिशन नहीं मिली थी पर फिर भी वो अपनी प्रैक्टिस में वापस लौट आए थे, जहाँ पर उनके जितने भी पेशेंट्स थे वो सभी अब वापस से खड़े हो चुके थे और उसके साथ जो पेशेंट्स पहले पूरी हालत में थे वो पेशेंट्स वापस उठ खड़े हो चुके थे और उसके साथ वो उठ खड़े होने की वजह से सभी लोग काफ़ी ज़्यादा हैरान थे कि आखिर ये सब चल क्या रहा है और उसे साथ डॉक्टर इंद्रन के अंदर ऐसा क्या मैजिक है जिसकी वजह से ये सभी लोग उठ खड़े हो चुके हैं। लेकिन ये सब डॉक्टर इंद्रन का सीक्रेट था, इसी वजह से वो इस बारे में किसी को भी नहीं बताते थे। अब यहाँ पर उनका जो दोस्त था डॉक्टर राजीव, वो इस बात के बारे में जान जाता है, इसी वजह से वो डॉक्टर इंद्रन के सारे पेशेंट्स से मिलता है और तभी उसको ये बात पता चलती है कि डॉक्टर इंद्रन ने सीक्रेटली अपनी प्रैक्टिस शुरू कर दी है और तब वो ये डिसाइड करते हैं कि वो मेडिकल एसोसिएशन को, जो उनके ट्रीटमेंट करने वाले डॉक्टर थे, उनको बताकर वो मेडिकल एसोसिएशन को ये पत्र पत्र लिखेंगे कि डॉक्टर इंद्रन ने वापस अपनी प्रैक्टिस शुरू कर दी है। लेकिन यहाँ पर डॉक्टर इंद्रन वापस अपने ट्रीटमेंट करने वाले डॉक्टर से मिलते हैं और तभी वो, और तभी डॉक्टर इंद्रन जो थे वो उन्हें कुछ ड्रग्स वगैरह देते हैं, जिसकी वजह से डॉक्टर इंद्रन उन्हें अपनी बातों में इन्फ्लुएंस करते हैं। और तभी हम सभी को ये बात पता चलती है कि डॉक्टर इंद्रन कुछ ड्रग्स वगैरह का यूज़ करके जितने भी अपने पेशेंट्स थे उन सभी को वो काफ़ी काफ़ी तेज़ी से अपने वश में कर लेते थे और या फिर शायद से वो हिप्नोटिज्म भी हो सकती है क्योंकि उसमें ड्रग्स वगैरह कुछ भी नहीं दिखाए गए थे, इसी वजह से मैंने ड्रग्स का नाम ऐसे ही लिया। तो फिर वो शायद से हिप्नोटिज्म वगैरह भी हो सकती है। तो हिप्नोटिज्म का यूज़ करके वो सारे अपने पेशेंट्स को और जितने भी उनके विरोधक थे उन सभी को अपने वश में कर लेते थे। अब यहाँ पर अपने वश में करने की वजह से डॉक्टर इंद्रन अपने कार्यों में काफ़ी ज़्यादा सक्सेसफुल हो चुके थे और तभी वो सारे पेशेंट्स को काफ़ी क्वाइटली हैंडल कर रहे थे और वो उन्हें कुछ बता रहे थे कि जब वो एक दिन बाद, यानी जब वो एक तारीख डिसाइड करते हैं और इस तारीख को अगर वो ये काम कर देंगे तो उन्हें एक बहुत अच्छी फ्रीडम नसीब होगी। इसी वजह से उन सभी को मिलकर ये काम को करना ही पड़ेगा। अब यहाँ पर हम विनोद को देखते हैं जिसे हर बार ये अननोन नंबर से कॉल आ रहे थे और उसके साथ वो उसी नंबर से, जिस नंबर से उसने प्रदीप के बारे में कांटेक्ट करने के लिए कहा था, उसी नंबर से उसे कॉल आ रहे थे और उसे धमकाए, धमकी पे धमकी दे रहे थे कि अगर तुमने मेरी बात नहीं मानी तो शायद से तुम मर जाओगे। इसी वजह से विनोद काफ़ी ज़्यादा परेशान हो चुका था और तब वो अपनी गर्लफ्रेंड से भी इस बारे में बात करता है, लेकिन उसकी गर्लफ्रेंड इस बात पे बिलीव नहीं करती। इसी वजह से विनोद और भी ज़्यादा ट्रायल करने की कोशिश करता है और तब विनोद सबसे पहले उस बंदे का, जिस बंदे के नंबर के थ्रू उसे कॉन्टैक्ट्स आ रहे थे, कॉल्स आ रहे थे, उस बंदे के बारे में इंफॉर्मेशन निकालता है, जहाँ पर उसे ये बात रियलाइज़ होती है कि उसका घर इसी इंटरनेट कैफ़े में, जिस इंटरनेट कैफ़े पर उसने नंबर चेक किया था उसी इंटरनेट कैफ़े के आसपास उसका घर है। इसी वजह से वो उसके घर को चेक करने की कोशिश करता है, लेकिन वो घर सील हो चुका था ड्यू टू गवर्नमेंट ऑर्डर्स। और तभी हम ये देखते हैं कि उस घर के अंदर वो पूरी तरीके से घुस जाता है और तभी वो उस घर के खिड़की पर सारी बातें चेक करता है और तब वो अपनी गर्लफ्रेंड को कॉल लगाकर ये कहता है कि सात मिनट बाद मुझे वापस इसी नंबर पे कॉल करो और तब वो उसे वही नंबर देते हैं जिस नंबर से उसे कॉल्स आ रहे थे। और जब उसकी गर्लफ्रेंड सात मिनट बाद कॉल करती है उसी नंबर से, तब वो फ़ोन उठ, फ़ोन रिसीव नहीं हो रहे थे। और जब विनोद अपनी गर्लफ्रेंड से इस बारे में पूछता है तब वो ये कहती है कि वो ये मतलब कॉल्स वगैरह पिकअप ही नहीं हो रहे और आउट ऑफ रीच कॉल आ रहा है। इसी वजह से विनोद और भी ज़्यादा परेशान हो जाता है और तब वो ये डिसाइड करता है कि वो वापस अपने घर पे जाएगा जहाँ पर वो कुछ ना कुछ तो भी प्रूफ निकालेगा। जिसके बाद हम सभी लोग ये देखते हैं कि विनोद को वापस अनो उसी नंबर से कॉल आ रहे थे और वो उसे ये बता रहा था कि मैं तुम्हारे बारे में सारी बातें जानता हूँ और मैं तुम्हें पूरी तरीके से कंट्रोल कर चुका हूँ, इसी वजह से तुम इस कंप्लीट मायाजाल से बिल्कुल भी नहीं निकलने वाले। और तभी वो ये कहता है कि अगर तुम इस कंप्लीट मायाजाल से निकल भी गए तो भी मैं तुम्हें मारने में सक्सेसफुल हो जाऊंगा। जिसके बाद विनोद और भी ज़्यादा परेशान हो जाता है और तब वो ये डिसाइड करता है कि वो अपने घर को बेच देगा, लेकिन उसके घर को कोई भी खरीदने को रेडी नहीं था। इसी वजह से विनोद और भी ज़्यादा परेशान हो जाता है और तब वो इस सिचुएशन से डील करने का डिसाइड करता है। अब यहाँ पर हम ये देखते हैं कि सेल्वन जो था उसके पास वो ट्रांसक्रिप्ट्स वापस आ चुकी थी जो उसके फादर यूज़ किया करते थे और, और उन्हें ट्रांसक्रिप्ट्स का यूज़ करके वो उस घर में वापस जाता है, जिसके बाद वो उस भूत को पूरी तरीके से कंट्रोल करके एक बॉटल के अंदर रखता है और इस बारे में वो अपने अंकल से बात करता है, जहाँ पर उसके अंकल उसे ये बताते हैं कि अगर आधे घंटे के अंदर अंदर उसने उस बॉटल को नहीं गाड़ा तो काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी और वो पूरी तरीके से ये आत्मा रिलीज हो जाएगी। इसी वजह से वो उस बॉटल को जल्दी से जल्दी गाड़ दे, जिसकी वजह से सेलवान उस बॉटल को गाड़ने के लिए निकलता है। लेकिन तभी हम ये देखते हैं कि वो पब्लिशर सेलवान को धोखा दे चुका था और तब वो उसके घर को पाना चाहता था। इसी वजह से सेलवान उसे मारने के लिए कुछ गुंडों को भेजता है, लेकिन वो उसे मारना नहीं चाहते थे बल्कि सिर्फ घायल करना चाहते थे। पर सेलवान को, हाँ, सेलवान की उग्र हरकतें देखकर उस पब्लिशर के आदमी उसे पूरी तरीके से मार डालते हैं, जिसके बाद वो उसके फिंगरप्रिंट का स्कैन ले लेते हैं। अब यहाँ पर सेलवान के अंकल जब थिएटर में वापस रिटर्न आते हैं तभी वो ये, तभी वो सेल-, सेलवान की डेड बॉडी को देखते हैं, जिसके बाद वो पुलिस वगैरह कंप्लेंट करते हैं और तभी हम सभी लोग ये देखते हैं कि पुलिस अपने काम में लग चुकी थी। अब यहाँ पर विनोद जो था, विनोद जो था वो, वो एक बाथरूम में छुप चुका था ताकि वो उस फोन के जाल से बच जाए। और तभी अचानक से हम ये देखते हैं कि फोन में अचानक से कुछ नंबर्स डायल हो रहे थे, जिसके बाद एक बंदे का कॉल, बंदे का कॉल विनोद का आता है और तब वो उसे ये कहता है कि वो एक ब्लाइंड इंसान है, इसी वजह से वो, इसी वजह से विनोद उस शख्स का नंबर एक द-, अपने बाथरूम के दरवाजे पर लिख लेता है और तभी अगले दिन वो उस शख्स से मिलने जाता है, जहां पर वो शख्स उसे ये बताता है कि वो दोस्त, उसका कुछ सालों पहले, कुछ आठ महीने पहले उसके एक दोस्त सेलवान की हत्या हो चुकी थी। इसी वजह से वो काफ़ी ज़्यादा परेशान है और हर बार उसे ऐसा लगता है कि सेलवान उसे कॉल कर रहा है। और यहीं पर ही हम ये देखते हैं कि पूजा और वो स्टूडेंट, जिस स्टूडेंट ने विनोद को बाद में कॉल किया था, वो स्टूडेंट जब पुलिस से मिलने जाते हैं तब वो स्टूडेंट उसे ये बताता है पुलिस ऑफिसर को कि चार दिनों के बाद सेलवान का बर्थडे है, इसी वजह से वो उसके लिए एक सरप्राइज लाना चाहते थे, लेकिन ऐसी ड्रास्टिक न्यूज़ मिलने की वजह से वो काफ़ी ज़्यादा परेशान है। और तभी कहानी वापस प्रेजेंट में आती है, जहां पर हम विनोद को देखते हैं जिसे ये बात पता चल चुकी थी कि वो शख्स और कोई नहीं बल्कि सेलवान ही था। इसी वजह से, इसी वजह से वो वापस अपने घर की तरफ जाता है और अपने घर की तरफ जाने के बाद उसे वापस उसी नंबर से कॉल आता है, जहां पर जब वो उस नंबर को पिकअप करता है तब वो उस शख्स को, यानी जो रिसीवर वाला शख्स था, उसे सेलवान सेलवान करके बोलता है, लेकिन वो शख्स ये कहता है कि मैं सेलवान नहीं हूँ बल्कि मैं तुम्हारे मौत का काउंटडाउन हूँ। जिसके बाद हम डॉक्टर इंद्रन को भी देखते हैं जिसने अपने ट्रीटमेंट वाले डॉक्टर को अपने वश में कर रखा था और उसी ने ही मिलकर डॉक्टर राजवीर की हत्या करी थी। और डॉक्टर राजवीर की हत्या के बाद उसने इन सभी लोगों को, जो उसके पेशेंट्स थे, उन सभी लोगों को ये बात बताई थी कि अगर वो एक साथ मिलकर मास सुसाइड कमेंट करे, कमिट करेंगे तो उन सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद ये साबित होगा और उसी के साथ साथ वो सभी एक अलग टाइप के मोक्ष में जा पाएंगे। इसी वजह से एक साथ जो भी उसके पेशेंट्स थे वो सभी लोग एक साथ मिलकर मास सुसाइड कमिट करते हैं। और तभी हम ये देखते हैं कि विनोद जो था वो अपनी अपनी प्रदीप की बहन पूजा को भी बुलाता है, जिसके बाद पूजा जो थी वो विनोद के घर पर जाती है और तभी वो एक वो उस फ़ोन को देखती है और तभी वो ये कहती है कि ये फ़ोन सेलवान का था। जिसके बाद हम ये देखते हैं कि जिसके बाद हम कहानी को वापस आठ मंथ्स पीछे देखते हैं, जहां पर पूजा सेलवान के घर पर जाती है, लेकिन उस घर पे ऑलरेडी किसी और ने अपना कब्जा जमा रखा था और तब वो सेलवान के घर से उसके कुछ रिकॉर्डिंग्स और उसी के साथ उसका फ़ोन लेती है और जब वो इन रिकॉर्डिंग्स को सुनती है तो उनमें से एक रिकॉर्डिंग उसके फादर के रिलेटेड थी। इसी वजह से उसे ये बात रियलाइज होती है कि जो फ़ोन था ये एक मीडियम था गोस्ट से बात करने का, यानी आत्मा से बात करने का एक मीडियम ये फ़ोन था। इसी वजह से सेलवान पूजा को ये सारी बातें बताता है और तब हम सभी व्यूअर्स को ये बात पता चलती है कि ये जो फ़ोन जो अभी विनोद और सेलवान यूज़ कर रहे थे, ये फ़ोन एक्चुअली एक तरह का मीडियम था मीडियम था जो आत्माओं से कनेक्ट करने में हेल्प करता था। अब यहाँ पर हम ये देखते हैं कि पूजा पूजा जो थी वो विनोद को ये सारी बातें बताती है, जिसके बाद विनोद काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और तभी पूजा जो थी वो सेलवान के नंबर पर कॉल करती है, जहां पर सेलवान के आत्मा कॉल पिकअप करती है और तभी हम ये देखते हैं कि वो पूजा को ये बताने की कोशिश कर रहा था कि वो विनोद की हेल्प करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन तब तक विनोद ने उस पूरे फ़ोन को ब्रेक कर दिया था और तब पूजा उसे ये सारी बातें बताती है, जिसकी वजह से पूजा और विनोद ये दोनों उस फ़ोन को ठीक करवाने के लिए ले जाते हैं। अब यहाँ पर विनोद जैसे उस फ़ोन को ठीक करवाने ले जा रहा था, तब पूजा और विनोद ये डिस्कस कर रहे थे कि आखिर उससे कौन बात कर सकता है, जिसके बाद हम सभी लोगों को ये बात पता चलती है कि प्रदीप के जो डॉक्टर थे वो डॉक्टर इंद्रन थे और थोड़े समय पहले विनोद काफ़ी ज़्यादा एंग्जाइटी इश्यूज से गुजर रहा था। इसी वजह से उसने डॉक्टर इंद्रन की हेल्प लेने का डिसाइड किया था ताकि वो उसके अपॉइंटमेंट ले सके और उसकी अपॉइंटमेंट लेकर वो उसे पूरी तरीके से ट्रीट कर सके। इसी वजह से डॉक्टर इंद्रन ने उसकी अपॉइंटमेंट एक्सेप्ट कर ली थी और जिस दिन प्रदीप ने प्रदीप ने सुसाइड कमिट किया था उसी दिन डॉक्टर इंद्रन की भी हत्या हो चुकी थी, क्योंकि प्रदीप ने जिस जिस टेरिस पर यह सुसाइड कमिट करी थी और जिस टेरिस से उसने जंप मारा था उसी के नीचे नीचे वाले फ्लोर पर डॉक्टर इंद्रन भी थे, जहां पर डॉक्टर इंद्रन की भी साथ में हत्या हो जाती है। और तब डॉक्टर इंद्रन के बारे में विनोद को पूरी बातें पता चलती है और तभी जो फ़ोन था, जो जिस फ़ोन रिपेयर वाले के पास उन्होंने फ़ोन दिया था वो फ़ोन ठीक हो चुका था और वो फ़ोन अचानक से आवाज़ करना स्टार्ट करता है, जिसके बाद विनोद उस फ़ोन को लेकर थोड़ा दूर जाता है और थोड़ा दूर जाते ही वो कॉल पिकअप करता है, जिसमें डॉक्टर इंद्रन उससे बात कर रहे थे, जो आवाज़ चेंज करके डॉक्टर इंद्रन उससे बात कर रहे थे। और तभी डॉक्टर इंद्रन उसे ये कहते हैं कि वो उसकी आखिरी अपॉइंटमेंट है, इसी वजह से वो अब तक उसे हॉन्ट करे जा रहा था और वो अब तक उसे परेशान करे जा रहा था। जिसके बाद जिसके बाद विनोद के अंदर सेलवान की आत्मा घुस आती है और सेलवान डॉक्टर इंद्रन को ये कहता है कि मैं तुम्हें हमेशा हमेशा के लिए बंद कर दूंगा और उसी के साथ साथ तुम्हारे रिलेटेड जितने भी इंफॉर्मेशन है ये कोई भी नहीं जान पाएगा। लेकिन डॉक्टर इंद्रन का ये मानना था कि वो अपनी हर एक अपॉइंटमेंट को पूरा करेगा और उसकी वो आखिरी अपॉइंटमेंट पूरी न होने की वजह से अगर विनोद ने सुसाइड कमिट करी तो शायद से उसकी वो अपॉइंटमेंट पूरी हो जाएगी। लेकिन डॉक्टर इंद्रन की बात करने से पहले ही सेलवान इस कॉल को कट कर देता है, जिसके बाद सेलवान इस कंप्लीट फ़ोन सेलवान इस कंप्लीट फ़ोन को वापस रख देता है और तभी विनोद के अंदर से सेलवान की आत्मा निकल जाती है और तभी विनोद काफ़ी ज़्यादा खुश था और अपने आप को वापस पाके काफ़ी ज़्यादा खुश हो खुश हो रहा था। अब कहानी को कुछ दिन बीत जाते हैं, जिसके बाद हम उसी पब्लिशर के घर पर उस फ़ोन की डिलीवरी को देखते हैं जो सेलवान का फ़ोन था और वो फ़ोन उस पब्लिशर की हत्या कर देता है, जिसके बाद ये स्टोरी ख़त्म हो जाती है। अब यहाँ पर इसके रिलेटेड कुछ थेरीज की अगर बात करी जाए तो सबसे पहली थेरी ये कि क्या सेलवान अभी तक जिंदा है? तो फिर मेरे हिसाब से सेलवान जिंदा है और वो मतलब सेलवान की आत्मा अभी तक एक्टिव है और वो शायद से पब्लिशर की हत्या करने के बाद ही मरेगी। दूसरा, क्या डॉक्टर इंद्रन की आत्मा पूरी तरीके से मुक्त हो चुकी है? तो एंडिंग के सीन में अगर आप सभी ने देखा होगा तो सेलवान जो विनोद के बॉडी को पजेस्ट कर चुका था, उसने डॉक्टर इंद्रन की जो वॉइस वॉइस ये थी मैकेनिज्म, उसे पूरी तरीके से बंद कर दिया था और इस मैकेनिज्म के बारे में शायद सिर्फ सेलवान ही जान सकता था। इसी वजह से डॉक्टर इंद्रन का चैप्टर वहीं पर ही खत्म हो चुका है। अब यहाँ पर ये कहानी आप सभी netflix पर एंजॉय कर सकते हो, तो फिर यार जल्दी से जल्दी इस स्टोरी को एंजॉय करिएगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसे ही movies और वेब सीरीज के रिलेटेड वीडियोस आप सभी के सामने रखता रहता हूँ। सो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।